नमस्कार दोस्तों, एक बार फिर से स्वागत है आपके अपने चैनल sangeeta's corner में। आज मैं लेके आई हूँ झारखंड की बहुत ही फेमस dudhori की रेसिपी, जो सिर्फ चावल और चीनी से बनके तैयार हो जाती है। फ्रेंड्स, खाने में ये काफ़ी टेस्टी और हेल्दी होता है और बनाना काफ़ी आसान होता है। तो प्लीज़ वीडियो को एंड तक देखिएगा और इस रेसिपी को ज़रूर ट्राई कीजिएगा। ट्राई करने के बाद यदि पसंद आए तो लाइक और शेयर वीडियो को ज़रूर कर दीजिएगा। तो चलिए फ्रेंड्स, फटाफट शुरू करते हैं आज की ये बहुत ही मज़ेदार और हेल्दी रेसिपी।
इस रेसिपी को बनाने के लिए सबसे पहले हमें यहाँ पे आधा कप चावल लेना है फ्रेंड्स। तो मैंने यहाँ पे खीर वाला चावल लिया जो छोटे दाने के होते हैं और थोड़े से खुशबू वाले होते हैं। इस चावल को हमें दो से तीन बार अच्छे से धो लेना है। हमें इस चावल का खीर बनाना है फ्रेंड्स, इसलिए हमने यहाँ पे खीर वाला चावल लिया है। और इसे अच्छे से तीन से चार बार साफ पानी से धोने के बाद इसको हम लोग साइड में रख देंगे दस से पंद्रह मिनट के लिए, ताकि ये चावल थोड़े अच्छे से फूल जाएं। जब तक चावल फूल रहा है तब तक हम लोग दूध उबाल लेते हैं। तो आधा कप चावल के लिए मैंने यहाँ पे ढाई कप दूध लिया है। दूध मैंने कम लिया है क्योंकि इस चावल को हमें पूरा नहीं पकाना होता है खीर के जैसे। इस चावल को सेवेंटी टू एट्टी परसेंट ही पकाते हैं। दूध में जैसे ही उबाल आ जाएगा वैसे ही हम लोग इसमें चावल ऐड कर देंगे। तो चावल को फुलाने से क्या होता है, हमारा समय बच जाता है, चावल थोड़ा जल्दी पक जाता है। इसलिए दस से पंद्रह मिनट ज़रूर भिगा के छोड़ ले चावल को, उसके बाद ही खीर बनाएं। तो यहाँ पे लगातार चलाते हुए चावल को पका लेंगे फ्रेंड्स। और यहाँ पे देखिए फ्रेंड्स, लगभग पंद्रह से बीस मिनट के बाद दूध जो है लगभग सूख चुका है और चावल भी जितना हमें पकाना है उतना पक चुका है। इसलिए हम लोग बहुत ज़्यादा दूध नहीं लेंगे, नहीं तो चावल जो है ज़्यादा पक जाएगा। और इस स्टेज पे ना हम लोग दो बड़े चम्मच इसमें चीनी ऐड कर देंगे। और यहाँ पे चीनी मैं कम ले रही हूँ क्योंकि हमें जो है रबड़ी और चाशनी वाले dudhori बनाना है। यदि बिना चाशनी और बिना रबड़ी का dudhori आप चाहते हैं तो यहाँ पे चीनी की मात्रा थोड़ा ज़्यादा ले लें, यानी कि आधा कप जैसा चीनी आप ले सकते हैं। अब मैं पास से आपको दिखाती हूँ कि चावल हमारा कितना पका होना चाहिए। जब आप चावल को दबाएंगे तो इस तरह से अंदर से बिल्कुल दानेदार होना चाहिए, बहुत ज़्यादा मैश नहीं होना चाहिए और चावल बिल्कुल आपको खड़ा-खड़ा दिखना चाहिए। तो ये परफेक्ट है फ्रेंड्स। और यहाँ पे जो दूध है उसको थोड़ा सा और गाढ़ा कर लेंगे। यहाँ पे ये थोड़ा सा गीला है तो हम लोग यहाँ पे आधा छोटा चम्मच इलायची का पाउडर ले लेते हैं ताकि इसका फ्लेवर थोड़ा अच्छा आए अंदर से। और इसको दो से तीन मिनट और पका के थोड़ा और गाढ़ा कर लेते हैं। तो यहाँ पे देखिए दो तीन मिनट पकाने के बाद ये बिल्कुल परफेक्ट कंसिस्टेंसी में आ गया है। इससे ज़्यादा गाढ़ा या फिर इससे ज़्यादा पतला नहीं रखेंगे खीर को, क्योंकि ठंडा होने के बाद ये और ज़्यादा गाढ़ा होगा। तो बस ये परफेक्ट है। यहाँ पे गैस का फ्लेम बंद कर देते हैं और इसको ठंडा होने के लिए छोड़ देते हैं। तो लगभग तीस से पैंतीस मिनट के बाद ये बिल्कुल अच्छे तरीके से ठंडा हो गया है फ्रेंड्स, ये देखिए। और ठंडा होने के साथ ये काफ़ी गाढ़ा भी हो गया है। तो ठीक हमें ऐसा ही कंसिस्टेंसी का चाहिए है, इसलिए इसको ज़्यादा गाढ़ा नहीं करेंगे जब ये गर्म होता है उस टाइम पे। अब इसको क्या करना है ना, हमें पीसना है, यानी कि दरदरा इसका एक पेस्ट बनाना है। तो उसके लिए हम लोग यहाँ पे मिक्सी का यूज करेंगे। आप चाहें तो इसको हाथों से भी मसल के स्मूथ कर सकते हैं या फिर मैसर से भी कर सकते हैं। पारंपरिक तरीके से तो इसे सिलबट्टे में पीसा जाता था फ्रेंड्स। तो यहाँ मैंने आधा पोर्शन ले लिया है चावल का और उसको दरदरा पीस के तैयार कर लिया है। इसको एक थाली या प्लेट में निकाल लेंगे। तो यहाँ मैंने पूरे चावल को पीस के ले लिया है फ्रेंड्स और पीसने से इसका dudhori जो है काफ़ी स्मूथ बनता है, बहुत ही सॉफ्ट बनता है। इसलिए हो सके तो दरदरा पीस के यूज करें तो काफ़ी अच्छा dudhori बनता है। अब इसके ऊपर से एक छोटा चम्मच घी लगा लेंगे, आ, ले लेंगे और हाथों में भी थोड़ा सा घी लगा लेंगे और इसको अच्छी तरीके से मिक्स कर लेंगे। घी डालने से dudhori ठंडा होने के बाद भी सॉफ्ट बना रहता है। तो यहाँ पे हाथों को क्लीन कर लेते हैं और फिर से हाथों में थोड़ा सा घी लगा के ग्रीस कर लेते हैं और इसको अब dudhori का शेप देते हैं। तो dudhori आप अपने मनचाहा शेप और साइज़ में बना सकते हैं, लेकिन जनरली ये सिलेंड्रिकल शेप में बनता है। जो पारंपरिक तरीके से बनता है वो इस तरह से ही बनता है। तो हाथों के बीच में अच्छे से दबा के रोल करेंगे ताकि इसमें कोई क्रैक्स नहीं आने चाहिए। यदि dudhori में क्रैक्स रह जाएंगे तो वो फ्राई करने के टाइम पे टूटने के चांसेस ज़्यादा रहते हैं। तो इस तरह से हथेलियों के बीच में दबाते हुए रोल करके इस तरह से सिलेंड्रिकल शेप का तैयार कर लेंगे और बीच-बीच में हाथों में घी लगाते रहेंगे ताकि ये चिपके नहीं। तो सेम इसी प्रोसेस से सारे dudhori को बना के रेडी कर लेते हैं फ्रेंड्स। तो यहाँ पे सिर्फ आधे कप चावल से इतने सारे dudhori बन के तैयार है। अब इसको हम लोग साइड में रख देते हैं ताकि इसके ऊपर का लेयर जो है वो थोड़ा सेट हो जाए, थोड़ा सूख जाए, उसके बाद ही इसको हम लोग फ्राई करेंगे। तो जब तक dudhori सेट हो रहा है तब तक इसके लिए हम लोग चाशनी तैयार कर लेते हैं। तो चाशनी के लिए मैंने यहाँ पे एक बर्तन में तीन चौथाई कप, एक चौथाई कप चीनी ले लिया है और उसमें उसका डबल हम लोग पानी ले लेंगे और इसको उबाल आने तक इस तरह से लगातार चलाते रहेंगे। और चाशनी में जैसे ही उबाल आ जाए इसमें हम लोग एक से दो चुटकी जैसा फूड कलर यूज करेंगे। ये बिल्कुल ऑप्शनल है फ्रेंड्स, इसको आप स्किप भी कर सकते हैं। और यहाँ फूड कलर डालने से इसका जो कलर है dudhori का वो बहुत ही अच्छा आएगा और देखने में और भी ज़्यादा टेम्पटिंग लगेगा। तो उबाल आने के बाद हमें चार से पाँच मिनट ही पकाने हैं और जैसे ही थोड़ी सी चिपचिपी लगने लगेगी चाशनी, हमें इसमें कोई तार नहीं बनाना है। जैसे हम gulab jamun के लिए चाशनी बनाते हैं वैसे ही हम बना लेंगे। और यहाँ पे चाशनी तैयार है, इसको उतार के और अब रबड़ी बना लेते हैं फ्रेंड्स। तो उसके लिए मैंने यहाँ पे आधा लीटर दूध ले लिया है और इसमें थोड़े से केसर के धागे डाल लेंगे और इसको बीच में चलाते हुए इसको पका लेंगे। इसको तब तक पकाना है जब तक ये दूध आधा रिड्यूस ना हो जाए, मतलब क्वांटिटी में आधा ही बचना चाहिए, थोड़ा गाढ़ा हो जाए। तो यहाँ मैंने लगभग छः से सात मिनट इस दूध को उबाल लिया था मीडियम टू हाई फ्लेम पे और ये काफ़ी गाढ़ा हो चला है। इस स्टेज पे हम लोग थोड़ा सा इलायची पाउडर और दो से तीन बड़े चम्मच चीनी ऐड कर देंगे और इसको तीन से चार मिनट और उबाल लेंगे ताकि चीनी भी अच्छे से मेल्ट हो जाए और दूध थोड़ा और गाढ़ा हो जाए। तो यहाँ पे देखिए फ्रेंड्स, तीन से चार मिनट के बाद दूध अच्छा गाढ़ा हो गया है और ठंडा होने के बाद ये और गाढ़ा हो जाएगा। तो इस स्टेज पे गैस का फ्लेम बंद करते हैं और इसको साइड में रखते हैं। अब हम लोग dudhori फ्राई कर लेते हैं। तो उसके लिए तेल जो है हमें मीडियम गर्म चाहिए, बहुत ज़्यादा तेल गर्म नहीं करना है। और तेल गर्म करने के बाद फ्लेम को लो करेंगे, उसके बाद ही हम लोग dudhori को ऐड करेंगे। तो यहाँ पे देखिए dudhori को हमने छोड़ दिया था सेट होने के लिए और अच्छे से ये सूख गया है, सेट हो गया, हाथों में बिल्कुल चिपक नहीं रहा है। तो बिल्कुल फ्लेम को लो करने के बाद dudhori को ऐड करेंगे फ्रेंड्स और इसको ऐड करने के बाद बहुत ही ध्यान से दूसरा ऐड करेंगे, मतलब एक dudhori को डालने के बाद पाँच से छः सेकेंड हम लोग रुकेंगे, उसके बाद ही दूसरा dudhori को डालेंगे। और जब भी आप फर्स्ट टाइम dudhori बना रहे हो तो बिल्कुल एक एक या दो दो करके फ्राई करें, क्योंकि ये काफ़ी नाजुक होता है और ज़्यादा चांसेस होते हैं इसके फटने के, तो काफ़ी ख्याल रखना पड़ता है, ध्यान रखना पड़ता है इसको फ्राई करने के टाइम। और जब नीचे का लेयर अच्छे से पक जाए तभी उसको हम लोग फ्लिप करेंगे बहुत ही हल्के हाथों से और बार बार इसको नहीं पलटेंगे, थोड़ी थोड़ी देर में इसको हल्के हाथों से पलट के चारों तरफ हम लोग इसको पका लेंगे जब तक कि ऊपर में बहुत ही सुंदर सा कलर ना आ जाए, ऊपर का लेयर क्रिस्पी ना हो जाए, तब तक इसको सेक लेंगे। और एक बार के dudhori को फ्राई करने में दो से तीन मिनट का टाइम लगता है, क्योंकि हमें इसे लो फ्लेम पे पकाना होता है। इसमें सारी चीज़ें पकी होती हैं, चाहे वो चावल है चाहे दूध है, बस उसको ऊपर का लेयर थोड़ा हमें क्रिस्पी करना होता है और उसे थोड़ा कलर देना होता है। और यहाँ पे देखिए दूसरी बार में मैं चार dudhori ऐड कर रही हूँ, लेकिन थोड़े-थोड़े टाइम के बाद ही डालेंगे, एक साथ चार या पाँच नहीं डालेंगे। और नीचे का लेयर अच्छे से पकने के बाद थोड़ा अच्छा हल्का सा कलर आने के बाद ही बिल्कुल हल्के हाथों से इसको पलटेंगे। बस इन्हीं छोटी-छोटी बातों का आप ध्यान रखेंगे फ्रेंड्स, तो बिल्कुल ये मिठाई परफेक्ट बनके तैयार होगी। तो यहाँ देखिए दूसरे बार की जो dudhori है वो भी बिल्कुल परफेक्ट निकली है, एक भी कोई क्रैक नहीं हुआ है, कोई ख़राब नहीं हुआ है और ना ही कोई आपस में चिपका है। तो आप बिल्कुल इसी तरह से ट्राई करें, बहुत ही अच्छी और बहुत ही शानदार dudhori बनके तैयार होगी। तो ये गर्मा गर्म dudhori को ऐड करें गर्मा गर्म रबड़ी और गर्मा गर्म चाशनी में। तो dudhori को ऐड करने से पहले यदि चाशनी या रबड़ी ठंडी हो गई हो तो उसे हल्का हल्का गर्म कर ले, बहुत ज़्यादा नहीं उबाले, बस हल्का सा गर्म कर ले, उसके बाद ही इसमें हम लोग dudhori ऐड करेंगे। तो यहाँ पे जितना dudhori मैंने फ्राई किया था ये अभी भी गर्म है, बिल्कुल ठंडा ना होने दें, गर्मा गर्म इसमें ऐड करेंगे। तो मैं यहाँ पे रबड़ी में और चाशनी में दोनों में ऐड कर ले रही हूँ। और इसी तरह के बाकी dudhori भी बना के सब ऐड करके हम लोग इसको लगभग एक से डेढ़ घंटा के लिए छोड़ देंगे, ताकि चाशनी और जो रबड़ी है वो अच्छे से dudhori एब्जॉर्ब कर ले अपने में और अच्छे से ये सॉफ्ट हो जाए।
तो यहाँ पे मैं दिखा रही हूँ फ्रेंड्स कि थोड़े बहुत दुधौरी में, एक दो दुधौरी में इस तरह के क्रैक्स आ सकते हैं, तो ये बिल्कुल घबराएं नहीं। यदि इस तरह के क्रैक्स आ रहे हैं ना तो फ्लेम को बंद कर दें या फिर तेल को बिल्कुल थोड़ा ठंडा कर लें, उसके बाद dudhori को डालें। मतलब तेल बहुत ज़्यादा गर्म होगा ना तो ही dudhori के ख़राब होने के चांसेस ज़्यादा होते हैं, या फिर बहुत ज़्यादा ठंडा होगा तो भी चांसेस होते हैं। तो थोड़ा फ्राई करने में आप ध्यान रखेंगे तो सारी dudhori जो है परफेक्ट निकल के आएगा। दो ही बातों का ध्यान रखना जब आप खीर बना रहे हैं उस टाइम और फ्राई कर रहे हैं उस टाइम। तो यहाँ देखिए लगभग ना डेढ़ दो घंटे मैंने छोड़ दिया था इसको चाशनी में डालने के बाद, और ये डाल दो घंटे के बाद साइज़ में अपने डबल हो गए हैं, काफ़ी जूसी हो गए हैं, काफ़ी सॉफ्ट हो गए। मैं इसे आपको कट करके भी दिखा रही हूँ। तो एक dudhori को मैं एक प्लेट में ले लेती हूँ और इसको देख के आप अंदाज़ा लगा सकते हैं कि ये कितना सॉफ्ट, कितना जूसी, कितना मतलब टेस्टी बना है। आप इसको ज़रूर बनाइए। अंदर से देखिए इसका टेक्सचर बिल्कुल gulab jamun से भी अच्छा है, बहुत ही खोखला है, पूरा जूस भरा हुआ है इसके अंदर। और एक मैं रबड़ी वाला भी आपको काट के बताती हूँ और बिल्कुल पास से दिखाती हूँ कि ये भी बहुत ही अच्छा बिल्कुल रसमलाई के टेस्ट में ये मिठाई बनके तैयार होती है फ्रेंड्स। तो प्लीज़ इस रेसिपी को एक बार ज़रूर ट्राई करें और ट्राई करने के बाद पसंद आए तो अपना कीमती फीडबैक हमसे ज़रूर शेयर करें। और अभी तक चैनल को SCRIBE नहीं किए हो तो प्लीज़ SCRIBE करके बेल आइकन को ऑन करके ऑल पे ज़रूर क्लिक कर लीजिएगा, जिससे मेरे वीडियोज़ के सारे नोटिफिकेशन समय-समय पे आपको मिलते रहे। और आप मुझे मेरे Instagram sangeeta's corner में भी फॉलो कर सकते हैं मेरे लेटेस्ट अपडेट के लिए। तो आज के लिए इतना ही फ्रेंड्स, फिर मिलते हैं एक नई और आसान रेसिपी से। तब तक।